A very warm welcome to all of you in my YouTube channel. मैं हूं Dr. Pratibha, आपकी फिजियोथेरेपिस्ट। आज के इस वीडियो में एक फ्रैक्चर कंडीशन के बारे में जानेंगे जो है सुप्राकॉन्डाइलर एल्बो फ्रैक्चर। आम भाषा में जानेंगे कि शरीर की कौन सी हड्डी टूटने पर यह फ्रैक्चर होता है और टूटने पर इसे कैसे ट्रीट किया जाता है, और इसमें साथ ही जानेंगे कि ये फ्रैक्चर होने पर घर पर कैसे इसकी Care की जानी चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सुप्राकॉन्डाइलर फ्रैक्चर में Humerus बोन, जो हमारी ऊपरी बाजू की हड्डी होती है, उसकी इंजरी हो जाती है। वैसे तो गिरने पर यह हड्डी कहीं से भी टूट सकती है। ये ऊपर वाले पोर्शन से भी टूट सकती है, बीच वाला पोर्शन यानी शाफ्ट वहाँ से भी टूट सकती है और ये अपने नैरोएस्ट पॉइंट से भी टूट सकती है, यानी एल्बो जॉइंट का जस्ट ऊपर वाला पोर्शन वहाँ से भी टूट सकती है। इस पॉइंट से जब ये टूटती है तो इसे सुप्राकॉन्डाइलर फ्रैक्चर बोलते हैं। ये सबसे ज़्यादा सीरियस फ्रैक्चर है जो बच्चों में होता है। इस फ्रैक्चर को सीरियस इसलिए कहा है क्योंकि ये बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस के साथ जुड़ा होता है। 90% ये उन बच्चों में होता है जिनकी एज 10 साल या इससे कम है। ऑन एन एवरेज अगर पीक एज देखें तो 5 टू 7 इयर्स की है। ये फ्रैक्चर तब होता है जब बच्चा अचानक से हाथों को फैलाकर ज़मीन पर गिर जाए। जैसे कि अगर बच्चा मॉडरेट हाइट यानी बेड से भी गिरता है तो भी ये फ्रैक्चर हो सकता है। गिरने पर जैसे ही हाथ ज़मीन पर स्ट्राइक करता है तो सारी फोर्स एल्बो जॉइंट पर आ जाती है, यानी बोन का लोअर पार्ट ज़्यादा पीछे की तरफ मुड़ जाता है और जिससे बोन टूट जाती है। इसमें हड्डी टूटकर दो तरीके से डिस्प्लेस होती है, या तो टूटा हुआ पार्ट आगे जाता है या फिर पीछे जाता है। जब आगे जाता है तो इसे फ्लेक्शन टाइप कहते हैं और जब पीछे जाता है तो इसे एक्सटेंशन टाइप कहते हैं। दोनों में से सबसे ज़्यादा एक्सटेंशन टाइप फ्रैक्चर कॉमन है। 80% केसेस में एक्सटेंशन टाइप होता है और 20% केसेस में फ्लेक्शन टाइप फ्रैक्चर होता है। इसमें एक्सटेंशन टाइप को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, टाइप 1, टाइप 2 और टाइप 3। टाइप 1 फ्रैक्चर में Humerus बोन सिर्फ टूटती है, उसमें कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं होता है, मतलब हड्डी टूटकर अपनी ही जगह पर बनी रहती है, वो खिसकती नहीं है। टाइप 2 में हड्डी टूटकर थोड़ी सी डिस्प्लेस होती है और टाइप 3 में हड्डी टूटकर बहुत ज़्यादा डिस्प्लेस हो जाती है। इन दोनों केसेस में ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, इसलिए इनमें ज़्यादा Care करने की ज़रूरत होती है।
इसमें हड्डी टूटने पर जो लक्षण आते हैं वो हैं कोहनी और बाजू में बहुत ज़्यादा दर्द होना, गिरते समय हड्डी टूटने की आवाज़ आना, कोहनी के आसपास काफ़ी ज़्यादा सूजन आ जाना, इसके अलावा हाथ का सुन्न पड़ जाना और बाजू को सीधा ना कर पाना और हिला ना पाना। अगर गिरने पर किसी बच्चे के साथ ये लक्षण नज़र आते हैं तो सबसे पहले जल्दी से जल्दी डॉक्टर को दिखाएं और जांच करवाएं। डॉक्टर इसकी जांच के लिए एक्सरे करवाते हैं और फिर उसी से पता चलता है कि हड्डी कहाँ से टूटी है। अगर हड्डी एल्बो जॉइंट के उसी नैरोएस्ट पॉइंट से टूटी है तो इसका मतलब है कि ये सुप्राकॉन्डाइलर फ्रैक्चर है। अब आते हैं इसके सबसे ज़रूरी पार्ट पर, यानी इसके ट्रीटमेंट पर। अगर एक्सरे करने पर टाइप वन और टाइप टू फ्रैक्चर होने का पता चलता है और साथ में ये भी पता चलता है कि किसी भी तरह का कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, मतलब फ्रैक्चर में कोई नर्व इंजरी या फिर कोई वेन और आर्टीरियल इंजरी नहीं है और पल्स रेट का भी पता चल रहा है, तो ऐसे में सिंपल कास्ट यानी प्लास्टर लगाकर फ्रैक्चर को ठीक किया जाता है। अब अगर किसी बच्चे का फ्रैक्चर टाइप थ्री का है, यानी बोन अपनी जगह से डिस्प्लेस्ड है, तो ऐसे में डॉक्टर के द्वारा हड्डी को पहले ट्रैक्शन देकर सही जगह पर लाया जाता है, जिसे क्लोज्ड रिडक्शन कहते हैं, और फिर इसके बाद ही प्लास्टर लगाया जाता है। ये प्लास्टर तीन से छः हफ्तों के लिए होता है ताकि हड्डी ठीक से जुड़ जाए। चूँकि ये फ्रैक्चर बच्चों में ज़्यादा होता है, इसलिए ज़्यादातर केसेस में प्लास्टर ही लगाया जाता है। बहुत ही कम केसेस में ऑपरेशन किया जाता है। ऑपरेशन उन्हीं केसेस में किया जाता है जब फ्रैक्चर के साथ कोई नर्व, वेन या आर्टरी की इंजरी भी हो जाती है, और या फिर जब रिडक्शन के बाद भी हड्डी अपनी जगह से बार-बार खिसकती रहती है, तो ऐसे केसेस में ऑपरेशन करने की ज़रूरत पड़ती है। अब जानते हैं कि जब बच्चे को कास्ट लग जाता है तो ऐसे में एज अ पेरेंट आपको क्या-क्या सावधानियां घर पर बरतनी चाहिए। सबसे पहले तो चाहे सर्जरी हुई है या फिर सिंपल कास्ट लगाकर फ्रैक्चर पार्ट को इमोबिलाइज किया है, दोनों ही केसेस में तीन से छः हफ्तों तक कास्ट को पहनना बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट है कि फ्रैक्चर होने पर दर्द काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए इनिशियल डेज में कास्ट लगने के बाद डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब्ड की गई दर्द को कम करने वाली मेडिसिन्स बच्चे को टाइम टू टाइम ज़रूर दें। शुरुआती कुछ दिनों के लिए ये काफ़ी ज़रूरी है कि बच्चा पूरा आराम करे। इसमें अफेक्टेड पार्ट को भी अच्छे से रेस्टिंग पोजीशन में रखें, मतलब कोहनी और बाजू को पिलो के ऊपर एलिवेट करके रखें। कलाई और हाथ को कोहनी के लेवल से ऊपर रखें ताकि कोहनी, हाथ और उंगलियों में सूजन कम से कम आए। कास्ट यानी प्लास्टर लगने पर बाजू ज़्यादा भारी हो जाती है, इसके लिए डॉक्टर बाजू को सपोर्ट करने के लिए आर्म स्लिंग पहनने को भी कहते हैं। इस आर्म स्लिंग को उतने टाइम के लिए बच्चे को ज़रूर पहनाएं जितने टाइम के लिए डॉक्टर ने पहनने के लिए बोला है। इसे लेटते समय निकाल सकते हैं। इसके बाद बच्चे को हमेशा एनकरेज करते रहें कि वो अपनी हाथ की उंगलियों को रेगुलरली मूव करता रहे। ऐसा करने से बाजू का ब्लड सर्कुलेशन सही बना रहता है और सूजन भी कम आती है।
अब बात करते हैं स्किन Care की। कास्ट लगने के बाद इचिंग या खुजली होना कॉमन होता है। इस टाइम आप ध्यान रखें कि बच्चा कास्ट के अंदर कोई नुकीली चीज़ जैसे स्केल और स्पून को डालकर खुजली ना करे, इससे स्किन में कट होकर इन्फेक्शन हो सकता है। स्किन की इचिंग को कम करने के लिए आप हेयर ड्रायर से ठंडी हवा कास्ट के अंदर ब्लो कर सकते हैं। इसमें वार्म और हॉट एयर को हेयर ड्रायर से ब्लो ना करें, इससे स्किन में छाले पड़ सकते हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि जब तक कास्ट लगा है वो क्लीन और ड्राई रहे। बच्चे को नहलाने के समय कास्ट को प्लास्टिक बैग से पहले अच्छे से सील कर दें ताकि कास्ट पानी से गीला ना हो। आजकल नॉर्मल कास्ट यानी वो कास्ट जो कॉटन और प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनते हैं, उनकी जगह पर फाइबर ग्लास कास्ट भी लगते हैं जो वाटरप्रूफ होते हैं। लेकिन उसमें भी आप ध्यान रखें कि नीचे की पैडिंग जो कॉटन की होती है वो ड्राई रहे, वो गीली ना हो। कास्ट लगने के बाद कुछ ऐसे साइंस होते हैं जिन्हें एज अ पेरेंट आपको जानना बहुत ज़रूरी बनता है, जैसे उंगलियों का रंग नीला और सफ़ेद पड़ना, उंगलियों में झंझनाहट और चींटियों जैसा चलना महसूस होना, उंगलियों को ठीक से हिला ना पाना। ये ऐसे साइंस हैं जो ये शो करते हैं कि या तो बाजू एलिवेटेड पोजीशन में नहीं रहती है और या फिर कास्ट बहुत ज़्यादा टाइट है। अगर ये सब साइंस कभी नज़र आते हैं तो ऐसे में बाजू को तुरंत 30 मिनट के लिए रेस्ट और एलिवेटेड पोजीशन में रखें, यानी बाजू को टेबल पर पिलो के ऊपर सपोर्टेड रखें और हाथ को कोहनी के लेवल से ऊपर रखें। 30 मिनट के बाद अगर सूजन थोड़ी कम होती है और दर्द भी कम होता है तो ये अच्छा है। इसके लिए फिर आप ध्यान रखें कि बच्चा ठीक से स्लिंग को पहने। लेकिन इसमें अगर 30 मिनट के बाद भी स्वेलिंग कम नहीं होती है और झंझनाहट भी कम नहीं होती है तो ये एक वार्निंग साइन हो सकता है। ऐसे में आप तुरंत ही बच्चे को हॉस्पिटल के इमरजेंसी डिपार्टमेंट में ले जाकर दिखाएं। अभी फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आप जानेंगे सुप्राकॉन्डाइलर फ्रैक्चर के कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथ ही अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। Thank you.